किसान भाइयों, अगस्त के महीने में भी दबा के बारिश हो रही है, जिसके कारण मंडियों में जो है सब्जी का अभाव बना हुआ है, क्योंकि जो सब्जियां पहले से लगाई हुई थी या तो वो ख़त्म होने की कगार पे हैं या तो ख़त्म हो गई हैं, जिससे जो है एक अच्छा गैप बना हुआ है। यहाँ पे अपन को जो है पालक की खेती करके बेहतरीन लाभ लिया जा सकता है। किसान भाइयों, पालक की बुआई के लिए हमें ऐसे खेत का चयन करना चाहिए जिस खेत में जो है चार या पाँच घंटे से अधिक जो समय तक पानी उसमें ना स्थिर होता हो। किसान भाइयों, आज हम आपको पालक की बुआई की ऐसी विधि बताएंगे जिससे आपके खेत में अगर पानी लगता भी होगा फिर भी आप आसानी से जो है पालक की खेती कर सकते हैं। तो वीडियो में बने रहिए। मैं Vijay Maurya, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel No1kheti baadi। जो भी किसान भाई हमारे चैनल पे नए हो, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे वाले बटन को ज़रूर दबा दें ताकि Kheti Baadi से जुड़ी जानकारियां उनको समय समय पे मिलती रहे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, खेत के चयन के बाद आता है Khet Ki taiyari किस प्रकार से करें जिससे हमें फसल लगाने में कोई दिक्कत ना हो। किसान भाई, जो भी आपके खेत खाली पड़े हों उसे कई बार हमें अच्छी तरह से जुताई कर लेनी है। रोटावेटर, कल्टीवेटर और अपने खेत में कंपोस्ट खाद ज़रूर लगाएं। अगर नहीं है तो जो है डीएपी ज़रूर खाद लगाएं। आप जो है लेज़र मशीन के द्वारा जो अपने खेत में मोटी मेड़ बना सकते हैं। ये आपकी पहली विधि हो गई। लेज़र पे मेड़ बनाने के बाद जो है हाथ से इस पे जो है बुआई कर सकते हैं पालक की। किसान भाई, यदि आप जो है इस महीने में पालक की बुआई करके पालक तैयार कर लेते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा मुनाफा मिलेगा, क्योंकि ये समय मार्केट में जो अच्छा गैप है सब्जियों के ना आने से। दूसरी विधि बताएंगे हम बेड विधि। आप किसान भाइयों देख पा रहे होंगे कि जो वीडियो में हमने किस प्रकार से बेड बनाया हुआ है। किसान भाई, ये बेड बनाने का जो तरीका है कम से कम जो है खेत से एक फीट ऊपर है। तो ऐसे में अगर किसान भाई आपके खेत में अगर पानी लगता भी होगा फिर भी वो एक फीट ऊपर तक ना जाके नीचे ही रह जाएगा, जिससे जो है आप palak ki kheti आसानी से कर सकते हैं और अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तीसरी विधि किसान भाइयों पालक की बुआई की ये है कि जैसे आपने परंपरागत खेती देखी होगी पालक की या कोई भी फसल अपने खेत में कैसे बोते हैं, जो क्यारियों में बटा होता है। तो किसान भाइयों, तीसरी विधि हमारी यही है कि आप देख पा रहे होंगे कि हमारा खेत बिल्कुल समतल है। खेत की अच्छी तरह से हमने जो है तैयारी कर ली है और इसमें जो पालक जो है प्रति एकड़ की दर से पंद्रह से सोलह किलो जो है इसमें बीज लगता है। अगर वहीं पे खाद की बात करें तो इसमें जो अगर गोबर की सड़ी हुई खाद आपके घर पे नहीं है तो जो है 20 से 25 किलो डीएपी ले लें और सिंगल सुपर फास्फेट ले लें 20 किलो और उसको अच्छी तरह जो है खेत में मिश्रित करके फिर उसके बाद बुआई करें। किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारा समतल खेत था और जो क्यारियाँ हम लोग बनाते हैं उसमें जो मेड़ बनाते हैं, और इसमें क्या करना है कि जैसे आप क्यारियाँ बनाते हैं चारों दिशाओं से, तो ऐसे में जो आप देख पा रहे होंगे कि चारों तरफ से जो है फावड़े के माध्यम से जो है क्यारियों में मिट्टी फेंकी जा रही है। इससे क्या होगा कि 4 से 5 इंच जो है आपकी जो है ये खेत ऊंचाई पर हो जाएगा और ये जो नाली बन जाएगी जिससे आप मट्टी फेंक रहे हैं क्यारियों में, तो ये नाली जो बन रहा है तो ऐसे में जो हम बरसात का पानी जो है वो नाली के माध्यम से बाहर आ जाएगा। देख पा रहे होंगे कि हमने जो है इस प्रकार से क्यारियाँ तैयार कर रखी हैं और जो है फिर इसको गुड़ाई करके इसमें जो बीज लगा देंगे, क्योंकि पहले से ही खाद मिश्रित है, तो ऐसे में सिर्फ जो है गुड़ाई करना है बाकी रह गया है। इस प्रकार की जो खेती होती है इससे छोटे किसान भी कर सकते हैं जिनके पास अपने खेत में ट्रैक्टर ले जाने की व्यवस्था नहीं, यानी जो इसका जो है खेत छोटा या वो छोटे पैमाने पे करना चाह रहे हैं वो इस प्रकार से खेती कर सकते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो है पालक के बीज का जो हमने छिड़काव करके 2 से 3 इंची गहरी जो है कुदाल से हम गुड़ाई कर रहे हैं और चारों दिशाओं में आप देख पा रहे होंगे कि मेड़ पहले से हमने लगा दिया है। इससे किसान भाइयों फ़ायदा यह होगा कि आपका जो है 4 से 5 इंच जो मिट्टी खेत की ऊपर हो गई है वो अगर बारिश होता है तो उसमें से जो पानी जो है जो है लुढ़क के या कहें अगर समतल है ढगर के जो है वो नाली के माध्यम से खेत से बाहर चला जाएगा। ये हो गया। और दूसरी चीज़ ये हो गई कि इससे फ़ायदा क्या है कि जैसे मान लीजिए कभी कभार किसान भाइयों बरसात के मौसम में भी बारिश नहीं होती है और आपका पालक जो है जम जाता है, तो ऐसे में जब उसकी सिंचाई करनी रहती है तो जो मेड़ पे होती है तो उसको मेड़ से नाली के माध्यम से उसकी सिंचाई कर देते हैं और इसको जो है आसानी से जो चारों दिशाओं में जो पानी लगा सकते हैं। नाली है तो उसमें पानी लग जाएगी, फिर उसके जो हाथे के माध्यम से जो है इस पे पानी का छिड़काव कर देते हैं। और किसान भाई आपको तो पता है कि palak ki kheti जो है बहुत ही कम समय में तैयार होने वाली फसल है, यानी अगर 25 से 30 दिन तक हो गए तो आपकी फसल तैयार हो जाती है। ऐसे में किसान भाई अगर आप बारिश नहीं हो, होती है तो एक दो बार आप हाथे के माध्यम से इसमें जो है पानी का छिड़काव कर देंगे तो आप अच्छी तरह से फसल ले पाएंगे। किसान भाई यह प्रक्रिया जो हमने आपको बताई है कुदाल के माध्यम से कर सकते हैं। वही चीज़ अगर आप बड़े पैमाने पे करना चाहते हैं तो आप ट्रैक्टर से बुआई करके रोटावेटर से अच्छी तरह से जो खेत को मिश्रित कर लें, फिर वही प्रक्रिया जो है आपको दोहरानी है, ऐसे ही मेड़ बना सकते हैं। किसान भाइयों आज के वीडियो में फिर यहीं तक, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।